कि आप फोन पे की मदद से गोल्ड खरीदना चाहते हैं, डिजिटाल गोल्ड की अंदर नीवेस करना चाहते हैं, तेन आज की वीडियो केवल आप ही के लिए हैं फोन पे की मदद से गोल्ड खरीदना बहुत आसान, बहुत सिंपल है, जासे अधा एक मिनिट लगता है और इसकी जो सबसे बारा जो खास बात है आपके बल एक रुपया से ही गोल खरीत के गोल प्राइस इंक्रीज होने पर उसे सेल करके पैसा भी बना सकते हैं जो भी है फोन उठाइए और फोन पे मुबैल अप ओपन कीजिए बाकी वीडियो फॉलो करने के लिए आपके पास भी फोन पे अकाउंट होना जरूरी है अगर बायचंस नहीं है दे नीचे डेस्क्रिप्शन और फास्ट कोमेंट पे आपको मिलेगा फोन पे की फ्री अकाउंट ओपिनिंग लिंक तो एकाउंट ओपन करने की बाद बाकी की वीडियो फॉलो करे फोन पे मुबैल अप ओपन करने की बाद यहाँ पे नीचे आपको मिलेगा काफी सारे ओप्शन यहाँसे आपको क्लिक करना है वेल्थ की उपर साथी साथ आपको मिलेगा कुछ ऐसा ही एक इंटरफेस यहाँ पे पहला है डिजिटल गोल्ड की अंदर इंबेस्टमेंट करने की ओप्षन और बाकी ओप्षन की मदद से म्यूचल फ़न इंबेस्टमेंट किया जा सकता है अगर आप फ़न पे की मदद से म्यूचल फ़न इंबेस्टमेंट प्रोसेस सीखना चाते तो निचे कॉमेंट कीजिए हम आपके लिए एक अलगस वीडियो बनाएंगे जो भी है फिलाल के लिए हमें डिजिटल गोल्ड की अंदर निवेस्ट करना है तो हमने पहला ओप्शन गोल्ड की उपर क्लिक किया उसकी बाद यहाँ पे हमें मिलता है गोल्ड इंबेस्टमेंट करने की दो ओप्शन पहला ओप्शन स्टार्ट SIP की मदद से आप चाहे तो हर मैना थोड़ा थोड़ा करके एक पेसिबिक अमाउंट गोल्ड की अंदर निवेस्ट कर सकते है इसके अलाबा दूसर ओप्शन बाई वान टाइम की उपर क्लिक करके आप जब चाहे कितना भी अमाउंट की गोल्ड खडिश सकते है जो भी है फिलाल मुझे करना है वान टाइम इन्वेस्टमेंट इसलिए सेगेंड ओप्शन बाई वान टाइम की उपर हमने क्लिक किया देखिए फोन पे की मदद से हम मिनिमाम एक रुपया से लेकर मैक्सिमाम टू लाग रुपिश तक की गोल्ड खडिश सकते है जो कि यह 100% फियोर 24 करेट डिजिटल गोल्ड यहाँ पे गोल्ड खरीदने की दो अप्शन है बाई इन रुपिश इसे सिलेट करके आप एमाउंट पेसिभाई करके गोल्ड खरीद सकते है कि आपको 1 रुपिया की गोल्ड खरीदना है, 100 रुपिया की गोल्ड खरीदना है, 500 रुपिश की, 1000 रुपिश की, 10,000 रुपिश या फिर विदिन 2 लाक कितना भी अमाउंट की गोल्ड खरीदना है आपको तो आप इस option को select करके उतना amount की पेसिफाई amount की gold खरीच सकते हैं उसकी बाद gold खरीचने की दूसरा option है buy in grams इस option को select करके आप एक specific weight की gold खरीच सकते हैं जैसे की 0.25 gram, 1 gram, 2 gram, 5 gram, 10 gram, 20 gram phone पे दोनों option बनाया इसलिए मैंने discuss किया लेकिन आपको उतना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है आप simply पहला option buy in rupees select कीजिए और यहाप एंटर कीजिए आप कितना amount की gold buy करना चाहते हैं खुद की इस आप से amount एंटर कीजिए जैसे कि मैंने एंटर किया 500 rupees इसकी अलाबा यहाप पे छोड़ा छोड़ा करके दिया गया है गोल्ड की life price कितना चल रहा है साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि digital gold investment की उपर 3% GST लगता है तो अगर आप इस GST को बचाना चाहते देन SDV is the better choice SDV investment की उपर हम बाद में वीडियो बनाएंगे जो भी है फिलाल के लिए amount डालके क्लिक कीजिए नीचे दिया गया process बटन पे उसकी बाद यहाप पे आपको मिलेगा बिल्कुल same to same review page जैसे कि यहाप आप देख सकते हैं मुझे 500 रुपीस की बदले में 0.083 grams gold मिल रहा है या फिर एक रुपीया की बदले में हमें मिल रहा है 0.0001 grams gold और इस transaction के लिए सारे 14 रुपीस की GSTV included है जो भी है सब कुछ एक बार चेक करने की बाद फाइनली क्लिक करें नीचे दिया गया process to pay बटन पे फिलाल हमें payment करना है और payment करने के लिए फोन पे के साथ आपके जितना भी बैंक की UPI ID लिंक है उसकी एक लिस्ट मिलेगा तो फिलाल इन में से किसी एक UPI ID की मदश से नहीं तो यहापे क्लिक करके debit नहीं तो credit card की मदश से payment कीजिए जैसे कि मुझे इस UPI ID की मदश से payment करना है तो हमने इसे selected रहने दिया और क्लिक किया नीचे दिया गया pay बटन पे उसकी बाद यहापे UPI ID डालके क्लिक कीजिए submit बटन पे उसकी बाद थोड़ा सा wait करना and finally done, congratulations आपका gold investment हो जुगा है successful और आपको मिल जुगा है 0.0834 grams of gold जैसे कि live market की अंदर gold price कम जादा gold मिल सकता है जो भी है अगर आप खुद की gold investment को बाद में भी track करना चाहते तेमन home screen पे जाके फिर से क्लिक कीजिए wealth की उपर और यहाँ से open कीजिए gold और जैसे कि आप देख सकते आपको भी बिल्कुल सेम तरह से आपका भी gold investment की जानकरी यहाँ पे ही मिलेगा इसके अलाबा यहाँ पे दिया गया start SIP या फिर buy one time की उपर क्लिक करके आप चाहे तू फिर से gold की अंदर निवेज कर सकते gold buy कर सकते और यहाँ पे दिया गया manage your locker की उपर क्लिक करके आप चाहे तो gold sale भी कर सकते हैं तो gold sale करने के लिए manage your locker की उपर क्लिक कीजिए उसके बाद क्लिक कीजिए sale gold की उपर इसके अलाबा gold खरीदने की minimum 24 hours या फिर कम से कम एक दिन बाद ही उस gold को sale किया जा सकता है और जैसे कि मैंने अभी अभी just gold को purchase किया तो इसी time पे उसे sale करना बिल्कुल impossible है तो बाकी की process आपको दिखाने के लिए मैं एक दिन बाद record करता हूँ एक दिन बाद तो आपके पास जितना भी o8 और amount की gold है उसकी जानकारी है या पे तो फिलाल के लिए आप जितना भी amount की gold बेजना चाहते उसे या पे डाल के क्लिक करे sell बटन पे फिलाल मुझे नहीं बेचना है लेकिन process आपको दिखाना है इसलिए या पे मैंने 10 रुपया डाल के क्लिक किया sell बटन पे उसकी बाद आपको मिलेगा कुछ इसी तरह की एक review पेज एक बार चेक कीजिए सारे details उसकी बाद फाइनली क्लिक कीजिए नीचे दिया गया confirm बटन पे and done congratulations गोल्ड हो चुका है sell बिल्कुली same process को follow करते हुए आप चाहे तो कितना भी बार गोल्ड पार्चेस या फिर sell कर सकते है देखिए गोल्ड इंबेस्टमेंट हमेशा long time के लिए ही किया जाता है long time पे gold 8-10% की जाधा ही return दिया है और इसी तरह से quality content अगर आप आगे भी देखना चाहते तेनी इस channel को subscribe करने की साथ-साथ bell icon ओन करना ना भूले बहुत ही जल्दी SJB की उपर भी वीडियो आने वाला है आज की वीडियो पसंदा आज इस वीडियो को like करें और इस वीडियो को जाध-जाधा share करके हमें support, हमें motivate कीजिए साथ-साथ रियात रखना आज हमने जो कुछ भी discuss किया है सब कुछ है विल्कुल study purpose के लिए किसी भी जगा पे निवेस करने से पहले या फिर निवेस ना करने से पहले कुछ दिस study कीजिए और अगर आपके कोई भी financial advisor है हुन से भी आप सला ले सकते जो भी है thank you दिल से हम मिलेंगे फिट से keep going, keep growing